20 साल के तिलक बर्मा ने वेस्टेंडीज के खिलाफ T20 सीरीज में अपने बल्ले से कोहराम मचा दिया है। तिलक इस सीरीज में अभी तक भारत के बेस्ट बल्लेबाद है। तिलक के बल्लेबाजी देखकर कौन कहेगा कि तिलक बर्मा ने इसी सीरीज में इंटरनेशनल डेब्यू किया है तिलक अब तक इस सीरीज में एक गिवार दबाव में नज़र नहीं आये है उन्होंने छक्के के साथ इंटरनेशनल मैचों में अपना खाता खोला सीरीज के दूसरे मुकाबले में तिलक ने अर्षटक लगा दिया जब टीम इंडिया के बागी बल्लेबाज जूज रहे थे तब तिलक ने एक तालिज गेंदों पर पांच चौके और एक छक्का लगा कर एक क्यावन रन बनाया तिलक ने इस मैच में अपना शांदाद अर्षटक पूरा किया इसके बाद उन्होंने एक खास तरीके से जस्ट मनाया उन्होंने अर्षटक लगाने के बाद थमसब करते हुए डांस किया तिलक वर्मा दो साल से मुंबई इंडियन्स के लिए IPL में खेल रहे है लेकिन एक बार भी उन्होंने ऐसा जस्ट नहीं बनाया इस मैच में आखिर तिलक वर्मा ने ऐसा क्यों किया इसके पीछे की क्या कहानी है चलिए आपको बताते है तिलक वर्मा ने मैच की बात खुद बताया कि उनके सेलिब्रेशन के पीछे रोहित शर्मा की बेटी समायरा है तिलक ने कहा ये रोहित भाई की बेटी सैमी के लिए था हमारा रिलेशन काफी अच्छा है जब भी मैं इंटरनाशनल क्रिकेट में शतक यार्षतक बनाऊंगा तो मैं ऐसा सेलिब्रेशन करूँगा हम दोनों इसी तरह से खेलते हैं मैंने सैमी के लिए जस्ट मनाया था बीजी स्याय ने तिलक वर्मा का वीडियो सोशल मीडिया पर शेयर किया है रोई शर्मा की पत्ती ने भी उस वीडियो को अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर शेयर किया है आईपल के दोरान तिलक वर्मा का समायरा के साथ खेलने का वीडियो भी सामने आया था बीजी सेलिक वर्मा का वीडियो सामने आया था